Hi guys, welcome back to E Planet. My name is Mahendra और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत ही शानदार नोवेल जिसका नाम है The Moonstone. ये एक मिस्ट्री से भरी हुई नोवेल है। तो यह जो नोवेल है यह English लैंग्वेज में लिखी गई पहली डिटेक्टिव नोवेल मानी जाती है और इस नोवेल को लिखा था एक English नोवेलिस्ट और प्ले writer William Wilkie Collins ने। यह नोवेल एक Victorian नोवेल है। Victorian पीरियड का इसका टाइमलाइन है। 1864 से 1867 में इसे लिखा गया था इस दौरान, और पहली बार 1868 में चार्ल्स डिकेंस की एक मैगजीन थी ऑल द ईयर राउंड, उसमें इसे पब्लिश कराया गया था। ये नोवेल एक एपिस्टलरी नोवेल है। एपिस्टलरी का मतलब होता है लेटर्स, डायरीज और न्यूज़पेपर के फॉर्मेट में लिखी हुई नोवेल। और जर्मन में इस तरह की नोवेल्स के लिए एक वर्ड यूज किया जाता है जिसका नाम है ब्रीफ रोमांस। तो चलिए शुरू करते हैं हम इस नोवेल की स्टोरी को। तो यह समय था 1799 का, जब इंडिया में फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर चल रहा था, जिसे सीज ऑफ श्रीरंगपटना के नाम से भी जानते हैं। तो यह कहानी शुरू होती है इस लड़ाई में एक ब्रिटिश सोल्जर जिसका नाम है जॉन हर्नकैसल से। इस लड़ाई के दौरान इस सोल्जर जॉन हर्नकैसल ने एक मंदिर से एक डायमंड चुरा लिया था जिसका नाम है moonstone, moonstone डायमंड। इस डायमंड की सेफ्टी तीन ब्राह्मण करते थे, इंडियन ब्राह्मण्स, लेकिन इस सोल्जर जॉन हर्नकैसल ने उन्हें मार दिया। अब ये कहानी शिफ्ट होती है लंदन में 1800 के टाइम पर। तो लेडी वेरिएंडर और उनकी बेटी रेचल वेरिएंडर वेट कर रहे हैं फ्रैंकलिन ब्लेक का। फ्रैंकलिन ब्लेक लेडी वेरिएंडर का नेफ्यू है। तो ये लेडी वेरिएंडर अपने सर्वेंट गैब्रियल बैट्रिज, गैब्रियल बैट्रिज से कहती है कि फ्रैंकलिन के स्वागत की तैयारी की जाए। अब ये फ्रैंकलिन ब्लेक, इसके लंदन आने की दो वजह है। पहली वजह है कि रेचल जो इसकी कजन है उसका बर्थडे आने वाला है, और दूसरी वजह है जो ये सोल्जर था जॉन हैनकैसल, ये रेचल और फ्रैंकलिन इन दोनों का अंकल लगता है। दरअसल जॉन हैनकैसल इसने अपना चुराया हुआ जो ये moonstone है, ये अपनी विल में इस moonstone को अपनी नीस रेचल के नाम कर दिया था, और ये moonstone रेचल तक पहुंचाने का काम था फ्रैंकलिन ब्लेक का, और इसी वजह से ये moonstone देने भी फ्रैंकलिन ब्लेक लंदन आया है। अब फ्रैंकलिन ब्लेक को लगता है कि जॉन हार्नकैसल की लाइफ खतरे में थी, इसलिए उन्होंने इस moonstone को रेचल के नाम कर दिया था।
उसका डाउट और भी पक्का हो गया था जब उसे लगने लगा कि कुछ इंडियंस उसको फॉलो कर रहे हैं। अब एक दिन गैब्रियल बेट्रिज इससे मिलने के लिए तीन इंडियन जगलर्स आते हैं और ये उससे कहते हैं कि वो इस घर के ओनर यानी कि लेडी वेरिंडर और रिचल वेरिंडर इनका एंटरटेनमेंट करना चाहते हैं अपना शो दिखाकर। तो गैब्रियल बेट्रिज ये उन्हें कह देता है कि अभी वे लोग घर पर नहीं हैं, तो ये इंडियन जगलर्स वहाँ से चले जाते हैं। अब इसमें एक कैरेक्टर है इस नोवेल में रोज़ाना नाम का, रोज़ाना स्पेयरमैन। अब रोज़ाना स्पेयरमैन ये एक दिन नाश्ता करने नहीं पहुंची, तो ये जो गैब्रियल बेट्रिज है ये उससे मिलने के लिए एक जगह पर जाता है और उस जगह पर ये रोज़ाना को खड़ा दिखता है। तो जब उससे पूछता है कि तुम इस अजीब सी जगह पर बार-बार क्यों आती हो, तो रोज़ाना उससे रिप्लाई करती है। वह उससे कहती है कि मुझे लगता है कि मैं एक दिन यहीं मरूंगी। अब ये सब बातें सुनकर गैब्रियल बेट्रिज थोड़ा सा निराश सा हो जाता है, उसे अजीब सा लगने लगता है। खैर, जब गैब्रियल बेट्रिज और रोज़ाना आपस में बातें कर रहे होते हैं तभी फ्रैंकलिन, जो मैंने आपको नाम बताया था, फ्रैंकलिन ब्लेक, ये वहाँ आ पहुँचता है और फ्रैंकलिन ब्लेक गैब्रियल बेट्रिज से बात करता है और रोज़ाना वहाँ से चली जाती है। अब ये फ्रैंकलिन ब्लेक गैब्रियल बेट्रिज को बताता है कि वह यहाँ किस वजह से आया है और उसे जॉन हैंडकैसल, उनका जो ये डायमंड है जो उन्होंने चुराया था, वो उसे रेचल को देना है। उनका एक लॉयर है, फैमिली लॉयर लेडी वेरिंडर का, जिसका नाम है ब्रफ। उसने ये जिम्मेदारी दी है फ्रैंकलिन ब्लेक को कि वो यह जो moonstone डायमंड है ये रेचल तक पहुंचा दे। दोस्तों, इससे आगे मैं आपको इसके नेक्स्ट पार्ट में बताऊंगा। Thanks for watching this video.